abhishek bachchan की एक्टिंग स्किल्स पर कोई शक नहीं किया जा सकता। कई वेब सीरीज और कुछ फिल्मों में अपनी उम्दा एक्टिंग के जरिए वो ये साबित कर चुके हैं कि उनमें टैलेंट की कोई कमी नहीं है। हालांकि उनकी फ्लॉप और हिट फिल्मों का तकाजा किया जाए तो हिट की संख्या काफी कम होगी। वैसे उन्होंने अपने करियर में कई फिल्मों को रिजेक्ट भी किया है। कई बार उनका ये फैसला सही निकला तो कई बार फिल्म का न करने का फैसला गलत भी साबित हुआ, क्योंकि उनकी रिजेक्ट की हुई कुछ फिल्में हिट हुईं और दूसरे एक्टर्स को स्टार बना दिया। दिल चाहता है इस फिल्म के लिए कहा जाता है कि फरहान अख्तर की पहली पसंद abhishek bachchan थे, लेकिन abhishek bachchan ने फिल्म करने में कोई रुचि नहीं दिखाई और फरहान अख्तर ने आमिर खान को कास्ट किया। उनके अलावा फिल्म में सैफ अली खान और अक्षय खन्ना भी थे। भूत पुलिस सैफ अली खान और अर्जुन कपूर की इस मूवी का ऑफर पहले abhishek bachchan को मिला था, पर उन्होंने ये फिल्म भी करने में दिलचस्पी नहीं दिखाई। गायब एक शख्स के अचानक दिखना बंद हो जाने की इस कहानी में पहले abhishek bachchan को कास्ट करने का प्लान था। उनके इनकार के बाद फिल्म तुषार कपूर की झोली में गिरी। बंटी और बबली दो इस फिल्म के पहले भाग में abhishek bachchan और रानी मुखर्जी की जोड़ी थी, लेकिन दूसरे भाग का हिस्सा बनने से abhishek bachchan के इनकार के बाद इसमें सैफ अली खान को लिया गया। भूत अजय देवगन, उर्मिला मातोंडकर, रेखा और नाना पाटेकर जैसे स्टार्स की इस मूवी में राम गोपाल वर्मा ने अजय देवगन वाला किरदार abhishek bachchan को ऑफर किया था, लेकिन दूसरी फिल्म में व्यस्त होने के चलते उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया। लगान लगान मूवी आज भी लोगों की फेवरेट है। इस फिल्म में एक रोल abhishek bachchan को भी ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने फिल्म ठुकरा दी। हमराज हमराज मूवी में बॉबी देओल पॉजिटिव रोल में और अक्षय खन्ना निगेटिव रोल में दिखाई दिए थे। ये फिल्म भी abhishek bachchan को ऑफर की गई थी, लेकिन उन्होंने इसे भी रिजेक्ट कर दिया। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।